Hello beautiful people, welcome to LucknowLocals. आज हम बात करने वाले हैं डोसे तवे के बारे में। यहाँ पे मैं लेकर आया हूँ one of the India's top 5 dosa tawa, जिसकी अलग-अलग क्वालिटी है, अलग-अलग मटेरियल है और मैं कह सकता हूँ अलग-अलग हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो चलिए आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है और आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि यहाँ पे हम डिटेल में बात करेंगे हर तरीके के डोसे तवे में। बट वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता दूं, ये हर तर-, हर तरीके के जो तवे यहाँ पे दिए हुए हैं सबके लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। जो, जो भी तवा आपको पसंद आता है वहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्यूचरा की। अगर आप फ्यूचरा के बारे में नहीं जानते हैं तो फ्यूचरा हॉकिंस का एक कुकवेयर ब्रांड है जो कि नॉन स्टिक और हार्ड एनोडाइज मटेरियल के कुकवेयर्स देता है, जो कि मेरे ख्याल से वर्ल्ड क्लास क्वालिटी होती है। तो यहां पे हम बात करने वाले हैं फ्यूचरा के नॉन स्टिक डोसा तवे की। अगर फ्यूचरा के डोसे तवे की बात करते हैं तो इसमें ये बेनिफिट होता है कि साइड में कहीं भी आपको बॉर्डर्स नहीं दिखेंगे और बिल्कुल फ्लैट Dosa Tawa होता है, जो कि आपके गैस स्टोव में कंपैटिबल है। ये इंडक्शन कंपैटिबल नहीं होता है। इसमें तीन साइजेस आपको मिलते हैं, एक 28 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर एंड 33 सेंटीमीटर। ये तीनों साइज, साइजेस आपके गैस के लिए कंपैटिबल होते हैं। अब बात करते हैं इसकी मटेरियल की। मटेरियल इसमें क्या होता है, नीचे की तरफ से कंप्लीट हार्ड एनोडाइज होता है और उसके ऊपर Futura German patented PFOA free nonstick coating देता है, जो कि 2 साल की गारंटी के साथ आती है। और यहां पे ये कोटिंग सच में वाकई में बहुत अच्छी क्वालिटी की होती है। तो अगर आप एक अच्छा Dosa Tawa लेना चाहते हैं फ्लैट में, तो ये आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। यहाँ पे ये वाला तवा आपको मिलता है प्लास्टिक हैंडल के साथ। तो मटेरियल की भी बात हो चुकी है, तो उसके बाद मैं इसका दूसरा ऑप्शन आपको दिखा दूं कि फ्यूचरा में एक तवा आता है इस टाइप का, क्योंकि काफी लोग चाहते हैं कि उनको फ्लैट तवा नहीं, उनको इस टाइप का तवा मिल जाए जो कि गैस इंडक्शन बोथ कंपैटिबल हो। तो यहाँ पे फ्यूचरा का फ्लैट तवा जो आता है वो गैस इंडक्शन बोथ कंपैटिबल होता है। और यहाँ पे अगर इसकी साइजेस की बात करते हैं तो यहाँ पे ये वाला जो Dosa Tawa है ये आपको मिलता है 30 सेंटीमीटर में। ये जो 30 सेंटीमीटर का तवा है इसमें साइड में आपको बॉर्डर्स मिल जाते हैं, जिसके बेनिफिट क्या-क्या होते हैं पहले ये बता देता हूं। पहली चीज तो अगर आपका बैटर जो है वो लिक्विड का है तो यहाँ पे आप इसको फैलाना आसान हो जाता है। और अगर आप इसको इंडक्शन पे हॉट प्लेट पे यूज करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है जो बैटर है वो नीचे की तरफ गिरता नहीं है कगर की वजह से, तो काफी ज्यादा सेफ रहता है। और यहाँ पे मिल जाती है आपको स्टील का हैंडल जो कि स्टे कूल रहता है। और फ्यूचरा में अगर क्वालिटी की बात करते हैं तो ये भी वही सिमिलर क्वालिटी का आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको हार्ड एनोडाइज मिलता है और अंदर की तरफ से इसमें आपको नॉन स्टिक कोटिंग मिलेगी जो कि German PFOA free non stick coating होती है। ये दोनों ऑप्शंस में आपको मिलता है। ये गैस स्टोव कंपैटिबल भी मिलेगा और gas stove induction both compatible भी मिलेगा। इसमें साइजेस भी अलग अलग आते हैं, जैसे इसमें आपको मिल जाएगा लगभग 25-26 सेंटीमीटर के आसपास का एक साइज होता है और एक 30 सेंटीमीटर का साइज होता है यहाँ पे आपके लिए। तो ये वाला भी आप ले सकते हैं, ये आपको बहुत ही अच्छी कोटिंग के साथ मिलता है। और इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ किफ़ायती रेंज की, जिसकी यूटिलिटी बहुत ज़्यादा हो, तो उसकी ज़रा बात अगर कर लेते हैं तो यहाँ पे एक पॉइंट और मैं कवर करूंगा अभी, बट उससे पहले मैं दिखा दूं आपको Prestige का ओमेगा ग्रेनाइट तवा। ये तवा काफ़ी बेहतर रहता है यूटिलिटी पर्पज से। पहली चीज तो इसका वेट काफी कम है उसके कंपैरिजन में, साथ ही साथ जो इसकी कोटिंग दी हुई है उसमें यह बेनिफिट है कि आप स्टील का स्पून इसमें यूज कर सकते हैं। फ्यूचरा हमेशा आपको रिकमेंड करता है कि इसमें आप वुडन स्पैचुला ही चलाइए, स्टील स्पैचुला कभी रिकमेंड नहीं करता। मगर Prestige यहाँ पे आपको यूज करने के दो तीन ऑप्शंस और दे देता है, जिसको हम कहते हैं कि मल्टीपर्पज तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। इसमें आप स्टील स्पैचुला चला सकते हैं। और एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्रेनाइट फिनिशिंग की कोटिंग होती है ये भी पीएफओए फ्री होती है, जिसमें पीएफओए केमिकल नहीं यूज होता है। तो मेरे हिसाब से ये ड्यूरेबल भी है और इसकी भी गारंटी आपको दो साल की मिल जाती है। और यहाँ पे ये इसके अगर साइजेस की बात करते हैं तो ये 250 एम एम का, 280 mm का और 300 mm में available होता है। अब बात करते हैं प्राइसिंग की। देखिए प्राइसिंग की बात करते हैं तो ये कंपैरेटिवली कंपैरेटिवली इससे थोड़ा सा कम प्राइसिंग में आता है और मैं आपको कह सकता हूं कि ये आपको गैस इंडक्शन बोथ ऑप्शन में ही मिलेगा। इसमें ओनली गैस का ऑप्शन ग्रेनाइट फिनिशिंग में नहीं मिलेगा। हालांकि प्राइसिंग की बात करते हैं तो ये काफ़ी बेहतर प्राइस में आता है। और यहाँ पे आपको मिल जाता है इस टाइप का, ये देखिए हैंडल, जो कि स्टे कूल रहता है। और यहाँ पे जो इसकी बात करता हूँ तो तरीका ये होता है इसको यूज करने का, अगर सही तरीके से यूज करिए तो इसकी कोटिंग पील ऑफ नहीं होती है। तरीका ये है, पहली चीज तो इसमें आप कभी भी तवा गर्म हो तो ठंडे पानी में ना डालिएगा। दूसरा इसमें ऑप्शन ये होता है कि अगर आप इसमें डोसा बना रहे हैं, चार पांच छह डोसे निकाल लीजिए, फिर जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो गरम गरम तवे में ही किसी टॉवल से या ड्राई क्लोथ से इसको बिल्कुल आसानी से पोंछ दीजिए। और जब तवा ठंडा हो जाए उसके बाद इसको सोप वाटर से ही क्लीन करिएगा। गर्म तवा कभी भी नॉर्मल पानी से नहीं धुला जाएगा, इस चीज का बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे नीचे की तरफ से आपको मिल जाती है इंडक्शन बॉटम। अब ये वाला जो तवे हैं, ये तीनों तवे मेरे हिसाब से नॉर्मल यूटिलिटी के हिसाब से नॉनस्टिक के तवे काफ़ी बेहतर क्वालिटी में हैं। और यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि इन तीनों तवों के अलावा अगर आप उससे भी सेटिस्फाइड नहीं है, कुछ लोगों का होता है कि हमें बड़ा डोसा खाना है और नॉनस्टिक तवे में बेहतर डोसा बनाना है और साथ ही साथ उनको बिल्कुल जिद ठान लेते हैं कि ये तो तवा तो हमारे लिए है ही नहीं, हम बड़ा डोसा खाने वालों में से हैं। तो यहाँ पे इस टाइप के Patri तवे आते हैं नॉनस्टिक के, जैसे कि यहाँ पे तो मैं आपको दिखा रहा हूँ निर्लिप का, दो तीन और ऑप्शन आपको मिल जाएंगे।
और यहाँ पे आपको मिल जाता है Patri Tawa, जो कि आपका सिर्फ ओनली गैस स्टोव कंपैटिबल होता है, ये चीज़ें इंडक्शन पे नहीं चलेंगी। और ये आपको दो ऑप्शंस में मिलता है, एक तो अगर आप इस टाइप के ब्रांड्स में लेते हैं तो नॉन स्टिक कोटिंग मिलेगी जिसमें डबल साइडेड हैंडल्स मिल जाएंगे। ये राउंडेड, मतलब एक कह सकते हैं ये तो स्क्वायर में आपको तवा मिला हुआ है, इसमें आपको राउंड शेप में भी तवे मिल जाते हैं। तो ये वाले तवे आपके बड़े साइज के डोसे के लिए काफ़ी ज़्यादा कंपैटिबल हैं, अच्छे हैं, जिसमें एक बड़े साइज का डोसा बन सकता है। और यहाँ पे ऐसे तवे अगर आपको cast iron के भी मिल जाते हैं तो वो दोनों गैस इंडक्शन बहुत कंपैटिबल होते हैं, तो वो भी आप ले सकते हैं अगर आपको इजीली अवेलेबल है तो। अगर आप बड़े डोसे तवे लेना चाहते हैं तो इस टाइप का तवा आप परचेज कर सकते हैं। ये निर्लिप का है जिसमें आपको एक नॉन स्टिक कोटिंग मिलती है। अदर ऑप्शंस भी मैं आपको नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप अपने हिसाब के चॉइसेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे तो बात हो गई क्वालिटी की, बात हो गई यहाँ पे मटेरियल की, बट यहाँ पे अब हम बात करने वाले हैं हेल्थ की। अगर हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में देखते हैं तो मैं एक आपको बिल्कुल श्योर शॉर्ट चीज बता दूं, चाहे फ्यूचरा हो, चाहे Prestige हो, चाहे निर्लिप हो, कोई भी ब्रांड ऐसा होता है वो कभी नहीं कहेगा कि उनकी इस टाइप की तवे की कोटिंग निकलेगी नहीं। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप इसको प्रॉपर यूज करते हैं तो काफी ज्यादा सालों तक ये चलेगा। बट ये है इनकेस भी अगर आपने इसको मिसहैंडल किया किसी भी तवे को, तो उसकी अगर कोटिंग पील ऑफ होने लगती है तो वो तवा आपके लिए बहुत ज्यादा हैजर्डस हो सकता है और बहुत ज्यादा हेल्थ के लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो जो आजकल अगर काफी आप हेल्थ बेनिफिट के साथ साथ अगर अपने घर को इंप्रूव कर रहे हैं, अगर आप अपने आप को इंप्रूव कर रहे हैं, किचन को इंप्रूव करना चाह रहे हैं हेल्थी कुकवेयर से, तो मैं आपको कहूंगा कि अगर ये तवे आप परचेज कर रहे हैं तो उसको आपको इसी की तरीके से जैसा कंपनी रिकमेंड करती है उसी हिसाब से आपको यूज करना है। और अगर इसके अलावा ऑप्शन क्या हो सकता है कि अगर आप ये सोच के ही चलें कि नहीं, हमें किसी कोटिंग वाला तवा लेना ही नहीं है, हमें चाहिए है ऐसा तवा जो कि नेचुरल नॉन स्टिक हो और मतलब एक बेहतर ऐसा तवा हो कम से कम पचासियों साल उसी तरीके से चले, हम मेहनत करने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ पे आपके लिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक आपका ये cast iron का तवा। Cast iron के तवे ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल हैं और मैं आपको बताऊं अलग अलग फिनिशिंग के साथ हैं। Cast iron के तवे एक समय पे सिर्फ साउथ इंडिया में अवेलेबल होते थे, बट आज इतनी डिमांड होने की वजह से ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल हैं। और मैं यहाँ पे आज आपको दिखा रहा हूँ मेरा पर्सनल फेवरेट हाई काइंड का cast iron तवा जो कि मेड इन इंडिया है और मैं आपको बताऊं काफी बेहतर फिनिशिंग के साथ आता है। अब यहाँ पे कुछ बेनिफिट्स भी हैं, कुछ प्रोज भी हैं, कुछ कॉन्स भी हैं। तो यहाँ पे इस तवे को जरूर मैं डिटेल में बताऊंगा। इसमें जो हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं मैं पहले ही बता दूं, यूज करने से पहले इसमें आपको एक ऑयल की कोटिंग करनी पड़ेगी। और ऑयल की कोटिंग ऑब्वियस सी बात है इन तवों में भी ये खराब कब होते हैं, जब इसमें आप ऑयल बहुत ज्यादा यूज करते हैं। इसमें जितना चाहे ऑयल यूज कर सकते हैं, जितना कम चाहे उतना ऑयल यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ऑयल की कोटिंग करके प्री हीट कर लीजिए, फिर जितने बेहतरीन डोसे इसमें बनेंगे वो ऑल ओवर इंडिया कहीं नहीं बनते, मैं आपको बता रहा हूँ। और ये आपके Gas stove, induction, oven सब पे चलेगा। इवन अगर आप आउटडोर कुकिंग भी करते हैं तो ये तवा आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इवन इस तवे को अगर आप यूज़ नहीं भी करते हैं, दसियों साल पड़ा हुआ है और फिर आप रीयूज़ करना चाहते हैं, अगर आपके पास पहले से ही cast iron का तवा है उसको रीयूज़ करना चाहते हैं तो कुछ नहीं करिए, वॉश करके गैस स्टोव में गर्म कर लीजिए और एक ऑयल की कोटिंग करके इसको लगा दीजिए, तो उससे बेहतर तवा कोई नहीं है और ये generation to generation pass on हो सकते हैं। तो मेरे हिसाब से जो मैं भी पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ हाईकाइंड का cast iron का ये डबल टोन तवा, इसमें आपको प्रॉपर पहले से ही प्री सीजन मिलता है और किफ़ायती रेंज में आता है। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो थाउजेंड से ट्वेल्व हंड्रेड के बीच में मिलता है और मुझे लगता है अगर आप cast iron ले रहे हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको डिशवॉशर में नहीं धुलना है, हमेशा एक जरा सी कोटिंग लगा के रखनी है। एक आध चीज़ें मेहनत तो लगेगी इसमें, बट मैं आपको बताऊं कि आप अपनी हेल्थ के साथ कुछ दो चीज़ें अच्छी कर रहे हैं अगर आप इस टाइप के डोसे तवे यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें मैं आपको बताऊं, काफ़ी लोग कहते हैं कि लॉन्ग हैंडल तवा लेना चाहिए। मैं आपको बता रहा हूँ cast iron में हैंडल्स ज़रूर गर्म होते हैं, चाहे जितना लॉन्ग हैंडल हो। तो मेरे मेरे का रिकमेंडेशन आपको ये रहेगा कि इस टाइप के अगर आप हैंडल लेते हैं तो ईजिली ये स्टैकेबल रहेगा, इसको अच्छे से आप स्टैकेबल करके रख सकते हैं और साथ ही साथ ये डोसे तवे कभी ख़राब नहीं होते हैं, उसके लिए बेफिक्र रहिएगा। बस इस चीज़ का ध्यान दीजिए, जब भी ये dosa tawa आप यूज़ करें तो उसमें ये चीज़ ध्यान रखिए, आपको ड्राई क्लोथ या टॉवल साथ में रखनी पड़ेगी, जिसके जरिए जब ये तवा गर्म हो और हटा के कहीं और रखना हो तो इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और हेल्दी कुकवेयर अगर लाना है तो cast iron के दो तीन अच्छे ऑप्शन, क्योंकि सिर्फ यही तवा नहीं, अदर ऑप्शंस भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, उसका मैंने आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दिया है, आपके बजट के हिसाब से आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो डोसा अगर बनाना है और जो प्रॉब्लम्स आपकी थी वो मुझे लगता है इस वीडियो में काफ़ी आपको आंसर्स मिल गए होंगे। फर्दर भी कोई अगर ऐसा क्वेश्चन आपका रह जाता है जो मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की वीडियो मैं आप लोगों के लिए बहुत स्पेशली लाने चाह रहा था, तो आज ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए दे रहा हूँ। और अगर ये वीडियो पसंद आती है तो अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, keep supporting us.